आज हम बात करने वाले हैं जर्मनी के एकलोते ऐसे खुंखार एर डिफेंस सिस्टम के बारे में जो की इस वक्त सबसे जादा चल्चा में है इसका नाम है आईरिस्टी एसलम आईरिस्टी एसलम को डिशेल ग्रूप ने बनाया है और यह इतना खास है कि अगर आप सोचल मीडिया पर इसको जाएंगे या गूगल पर आप सर्च करेंगे तो इसके बारे में आपको हजारों वार्टिकल सपर्टने को मिलेंगे क्या देश्टी मीडिया क्या देश्टी मीडिया सब इसके बारे में लिख रहे है लेकिन आफिर यह इतना खास क्यों है और क्यों इसकी चर्चा हो रही है लेकिन इसे जर्मनी अब किसी और देश को देने वाला है इसकी कीमत जो है तक्रीबन एक दश्मालों ठारा हजार करोड़ रुपए की है और आपको बता दें कि 2014 में इसका सफल परिक्षन हुआ था और इसके शुरुवाती 4 उनिट्स हैं उनको किसी दूसरे देश को जो जर्मनी है वो दे रहा है लेकिन ज़रा सोचिए कि कोई देश अगर हत्यार बनाता है तो सबसे पहले वो इसका इस्तमाल अपनी सेनाव में करता है लेकिन इस एर डिफेंस सिस्टम में अगर बात करें इसकी तो ये एर डिफेंस सिस्टम सेना में सामिल नहीं हुआ लेकिन उससे पहले किसी और देश को दे दिया गया इस air defense system की अगर हम मारक शमता की बात करें तो ये 40 km की दूर तक प्रभावी है और 19 km तक हवा में मार कर सकता है ये विशेश तोर पर बड़ी आबादी शेत्र को aircraft, missile, rocket, drone attack से बचाने के लिए खास तोर पर बना गया है ये जो air defense system है इसमें mobile launcher है और इसके अलावा इसमें 360 degree radar भी है जो इसके लिए काफी महत्वपू हो जाता है अगर हम इसके air defense system की बात करें तो इस पर जर्मोनी लागातार काम कर रहा है IRIS TSLM air defense system नई पीढ़ी का है और इस नई पीढ़ी के air defense system ने इस वक्त चर्चाओं का बाजार गर्म कर दिया है चलिए अब विस्तार समझते हैं कि IRIS TSLM कैसे काम करता है आपको बता दे कि इसमें तीन तरह के जो हैं गाडिया होती है एक साथ एक होता है launcher, एक होता है command and control और एक होता है जहां से radar होता है जो की तमाम गत्विधियों को, तमाम missile को, तमाम targets को track करता है अगर सम्सर्विलांस की बात करें तो वहाँ पर जो elevation angle है वो तकरीबन 90 degree तक है और जो system लगा है, जो launching system है इसमें high firing power है इसके लावा ये multiple targets को एक साथ engage कर सकता है, threat evaluation है इसके लावा आपको बता दें कि इसमें तकरीबन 40 km तक और 20 km altitude तक मार गिराने की target को शमता है और जो तीन system या तीन जो गाड़ियां होंगी यानि यह जो air difference system है वो एकलोता नहीं है बलकि तीन गाड़ियां एक साथ एक जगह पे होंगी तब जाके iris tslm जो है वो पूरी तरीके से complete होता है अगर हम इसके रडार की बात करें तो इसके शमता है वो तकरीबन 200 km के दाइरे में कोई भी target अगर आता है तो उसको ट्रैक कर लेगा अगर हम इसके launching की बात करें तो जो missile से 40 km तक बता हमने कैसे हमला कर सकती है इसके लाबा इसमें जो 360 डिग्री लाउंचर भी लगा है जो इसे और ज़्यादा खास बना सकता है यान किसी आंगल से किसी भी दिशा में ये missile छोड़ सकता है बनाने वाले कंपनी दावा करती है कि सबसे जादा effective है खासकर layered air defense के लिए जिस तरीके से अमेरिका की जो Patriot Pack 3 missile defense system है जिसको कहा जाता है सबसे जादा altitude तक वो मार कर सकती है उनके मुकाबले में ये एक बहतरीन विकल्प है और हम इस खबर को आप तक इसलिए पहुंचा रह है और आपको बता दे कि जर्मनी से इन air defense systems को नाटो खरीदेगा और नाटो इन हथियारों को यूक्रेइन को देगा फिलहाल यूक्रेइन चाहता है कि ऐसे 11 air defense system को खरीदा जाए ताकि वो अपने इलाकों को शेहरों को सुरक्षी तक सके क्योंकि क्यूब में जिस तरीके से बंबारी और निसाइले गिरी उसके बाद से यूक्रेइन समेट पूरे पश्मी देशों में इस बात को लेकर चिंता है कि किस तरीके से यूक्रेइन के शेहरों को लोगों को बचा आ जाए तरुब में पूरे तरुब में जाए